जी आजे आपने ये करायकम चलू करवा चे है यहाँ छे इनि पहले थोड़ू ना नी प्रेयर चलू करी ने आपने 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 करायकम चलू करी छो तुमारी पास्वर बदा बुल जो ओम नमो बगवते वासु देवाया ओम नमो बगवते वासु देवाया । अम्नों अग्यपते वाश्के आया। श्री राधा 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 श् विज्ञान तो जया विशाई चर्चा करवानों उद्देश रचे हमारों आप सव ने वेदिक विज्ञान थी आउगत करागा जिवितना आप सव लोको विज्ञान ना विद्ध्यान के शो बदा साइंस पिल्मा चो बदा तो एक साइंस ने एक डिपार्टमेंट चे आख हो विज्ञान नो एव इतना जे वेदो चे एपने विज्ञान नो एक विबाग चे एक पने विज्ञान चे आप अने खास करीने आधुनिक समय निया अंदर आजे आपे लोकों ये छे ए विज्ञान थी खुब कुछा परिचित ची ये बदा तो किवितना आपने जोई है कि एवन आपनों जे आधुनिक जे विज्ञान जीवी छे एपन एनस त्रोज जे छे एपन सुचे वेदत छे किवितना छे कि आपने आगार स्लाइटों मां आपने जोसू तो सबसी पहला प्रश्न जे थाई छे आपनाने वडिश वेदास वेदसू छे तो आप सब कोई उत्तर आपी सकों आपने थोड़ों खबर होई आप फड़ों थाई सकों वडिश वेदास वेद सब्दन और थाई छे नौलेज ग्यान तो ये वेज छे इन्हें क्यों मावा छे आप पौरुश्य आप पौरुश्य और थाई छे एऊ ग्यान कि जे ग्यान कोई मनुस्य द्वारा रचवा मावियू ना थी अन्हें आवेद न जो ग्यान छे इन्हों एक उद्दिश अपन छे साव द्विश माटे आपकाम आवियू छे तो जी आम उदारां तरीके आपणे मोबाइल पहुवन क्रिदिये मोबाइल पहुवन क्रिदिये को यह नीं सारे मेलू लागा छे बताना खाबर असे मेलू नो प्योग ओई छे वे इतना मोबाईल ने ओप्रेट्ट तरों एवितना जे वेद चे, जगत ने अंदर आपने एक एवितना जीवन जीवू, सुना करू, इबदी वस्त्यानु ग्या जे छे आ वेदों मा आपना मायू छे तो आपने गई सके कि आ जगत ने सुचे आ अमेन्यून छे अंदर तो आपने वेदों ने आवश्रक्ता सुचे आपने, खाना कि आ अपने जोही है आपने दैरेक श्रत्र जांदर आपने कोई ना कोई जीवन जिवन जीवाल माते आवश्रक्ता हुई छे ृचे बदे वस्तु नू ग्या जे छे इविदों मा आपना मायू छे तो अहीं आपने चर्चा करिए आपनों जो अधरिक विग्यान छे जी बॉडण साइंस चे अन्य वेदूनू विग्यान छे बंदेनी प्रक्रिया जी प्रश्च छे एमस्व अंतर छे अब जी मॉडण साइंस चे आपड़ो ये डियलोग ठेवुच आखो चाना धारे प्रयोग ना दारे एस्परिमेंट ना धारे कोई भी मॉडण साइंस चे हिमा सुआ हलर्टी पेल एक हाईपोजेसिस बने त्यार बद सुबने नपर परयोग ठाई एकस्परिमेंट थाई त्यार बद सुबने थ공रदियोग धिया प्रमाणने आवस्पश चालियोग नहीं परन्तु आपने जो हिकी यह सचीन्स आदाहर यह आपने इंदर्यों ना अनुबाह द्वारा आपर जगत ने पार्शा हो खरी से यह खबर, जि até है यह तोकर बिश दो पांच प्रका। ग्याने दरियों चैना ती आपरे आ जगतनों ग्यानने पड़सु करिया चैना खबर चे पांच प्रकाने ग्यान दर कहीं कहीं चैना हां बलौ गान श्रवन एक ले हां पर आख टर्ष्प लेख ले जीवा ओके नाख एक बरे गई तो एक चे कान कान द्वारा आपने सब्दनों ग्यान प्राप्त करिये आख द्वारा आपने द्रिश्चिरों ग्यान प्राप्त करिये नाख द्वारा आपने घंदनों ग्यान प्राप्त करिये जीवा द्वारा पे स्वाधनों ग्यान प्राप करिए और त्वचा द्वारा पे स्पर्षनों ग्यान प्राप सरिए तो पांच प्रकाना ग्यान जेशे आपड़े ए पांच प्रकानी इंद्रना माध्यम से आपड़े परश्यू करिये शे पन आपने जोई है सु आपड़े चीके गष्ट करद़ें को चीछे बदी वस्तु आपणे आं इंद्रीं मार्याम क्शिव प्राफ करी शक्याचे बदू ग्यार उदावंत्रे निके अमने आपनूं कितला लोगों यह चे बेक्टेरें ने प्रटानि यह के जो इसके शेज़ वाईरस ने तौने जो इसके जो आपर सो कुपयो करोपड़े निमने मैं कॉसकोप द्वारा अपने डे जोई आपने जोई है आप द्वारा जोई सकता नकी आपने निमिट छे कान परा आखा गंबन मा त्रला साउंड हिए बदा अबरे साउंड शेल आपने खाली के लिए रेंज है नहीं और यू रेंज के लिए चाहते हैं चलेगा हिंदी में आपको ओके चलो ठीक है तो हमारे कान के सुनने की एक रेंज होती है एक ऑडियो रेंज उसको बोलते हैं तो जो ऑडियो रेंज होती है वो 20 हर्स दुट 20 किलो हर्स तक हमारे कान जो है वो सुन सकते हैं उसके बेवन यह से कम होगी तो हमारे कान जो है साउंड का ग्यान परात कर पाएगे नहीं उसी केमेरा लगाना परता है हम कोई दूर्ट की चीछ इसका में है हमारे इंदरियोंरे हमारे पूर्ना नहीं और जो बी कुछ पुछ भी घ्यान करते हैं वह सब दोषटist है पुर्ष लग्यान नहीं है हम चुक्त हम चुवी कुं कुल दिखता है ज कोई सब चीज जो capture है के बहुत सरी छीज है अहिसे कि इसे दो आपको को हम कर शक्ते दक इसे दार Kenneth इसे कि रुप में कि इलोक्ट्रोन है सब आप लोगों को पता होगा फिजिक्ष आप लोग पढ़े होगे हम इलोक्रोन के बारें पढ़ते हैं कितने लोगों ने इलेक्ट्रोन को देखा है आप में से किसी इलेक्ट्रोन को देखा अभी सब वायर है इसमें से इलेक्ट्रोन पास हो रहा है इवान हमारे सवी के अंदर भी सेल के अंदर क्या होता है सब एक-एक जो सेल होता है सेल के अंदर हम छोटा पार्ट जो है एटम एटम के अंदर क्या होता है सब इलेक्ट्रोन पोट्रोन सब उटा है इलेक्ट्रोन केले लोग इलेक्ट्रोनतों देख पाते हैं। हम देखा All in Smir, तो इस review करते हैं क्यूंकि उसका effect द्वारा हम समझ सकते कि इलेक्ट्रोव एक्जिस्ट करता है तो मैं यह कहना चाहता हूँ कि हमारा जो modern science जो है जो आधार पे ग्यान करना चाहता है कि वाल इंदरियों के अनुभूदी के आधार पे उस प्रकार से हम पुर्ण ग्यान प्राप करशकते नहीं है प्वल्टी ग्यान है यह लोजिक के द्वारा भी हम हर चित को पुर्ण उससे समझ पाएगे नहीं जैसे को लोजिक लगाएगा दूर से दुवा निकल लाए है तो हम क्या अनुमान लगाएगे आग लगी है क्योंकि हमारा अनुमान क्या अभी तक जहां भी हमने दुवा देखा वा क्या है आगी है तो हमको लगा आगी है बगर और इसी प्रकार से गर में चलो कोई आवाज आया जोड से तुम क्या नुमान लगाएगे मौम पूटा या तो फिर किसने किसको पीटा आया साथ है तो हमको पुन्न विक्ति से प्रात करणना पड़ेगा वह वक्ति जो Gust form जानता इसे उदरा आप को डित आ कंप जैसे एक व्यक्ति को जानना है एक बच्चे को जानना है उसका कूँं हैu वह प्रेस्ट के लिए है तो क्या तरीका उसके पास कि वह अपने पीदा तुर दुनिया में कितने मेल लोग है कितने कैरे टिंश्च करेगे हैं हम लोग कितने इक population होगी चलो अभी दुनिया के अंदर हम मान ले कि चियाबध पॉपलेस्ट है चियाबध में तीन अबज male population है तो एक आतमे का DNA टेस्ट करने में किन्णा समय लगता है आपको पता होगा सायद जादा 24 गटने लगता है, इतना समय लगता है, 24 गटने लगता है, एक आदमे का यह टेस्ट करने में, चलो मान लेते हैं, तीन मिनिट गिल दीजी आप चलो, तो टीन अबज इंटू टीन टरो आप कितना हो जाएगा, इतना तो आप जिंदा भी रहेगा नहीं, तो तो मर भी और या लिए प्रकार से अनुमान करना, अनुमान मिलता है, मिलता है, लद अनुमान दौरा भी प्रिफिक्ट हम कुछ नेड़ने कर पाएगे, नहीं, एक तरीका है, जिससे हम पून ग्यां कर शकते हैं, और वो क्या है, वो लड़का जो है, अगर अपनी मादा को पुछता है बोलेगा माँ मेरा पिता जी कौन है माँ भुलेगी हज़ारों व्यक्ति होगी उस मेंसे बोलेगी यह तुम्हारा पिता है क्योंकि मा को ही पुन्न ग्यान होता है कि यह बच्चे का पिता यह है मा के लाव और किसे को ग्यान नहीं है तो माही जिस प्रकार से मा जो है एक बच्चे को उसके पिता के बारे पूर्ण ग्यान दे सकती है उसी प्रकार से अगर हमको ध्रमान के बारे में जगत के बारे में पूर्ण ग्यान अपकरना है पूर्ति अधर jaun बहने केवगर्ट की हर चिसको समझा सकते हैं इसके लाबा ओर को वक्ति जो है पूर्ण इयान पराजिकना नहीं इसे हम देखते हैं कि हमेरे साइंस के अंदर हर बार अलब त्यएरी आती है अलब त्यारी चेल्ज होती है मैं जब पड़ाई करा था तब बता रहे थे कि प्लूटो मम्मधय है तो समय के बाद क्या गयोगया प्लूटो क्यो ट्यार नही लिए इसके बाद फिर क्या गया? प्रुटोग्रव है देखो, theory change हो रही है ऐसे ही, बहुत सारी science के अंदर theory आए, वो बार-बार change होती है change होती है, change होती है नहीं एक theory आएगी दसल के बाद उसे theory आएगी यानि कि कोई, perfect कोई knowledge नहीं है हम्मेसा उसमें परिवर्तन उतरता है बगर जो विदिक ज्यान है उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है क्योंकि वो absolute knowledge है उसमें कोई changes नहीं होता है जो पहले से भी वही था आदमी वही है बाद में भी वही रहेगा तो यह जो अभी हमारा जो modern science का जो पर्दद ही है ग्यान प्राप करने का वो नीचे से उपर जाना है और विदिक ग्यान क्या है उपर से नीचे आना है descending process है यानि कि अब प्रमानित दोज से सुनते है तो जो विदो का ग्यान जो है वो गुरुश शिषर परमपरा द्वारा आगे बढ़ता है जैसे आप one plus one कहां सिखे two school में सिखे किते सिखाया आपको teacher ने सिखाया O teacher को किसने सिखाया उसके teacher ने O teacher को किसने सिखाया आप जाओ बीछे पीछे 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 एक सुर्वात होगी न, कहां से ज्ञान चलू हुआ ऐसा है एक पोइंट होगा न, कि पर्टेकलर पोइंट से नॉलेच क्या हुआ स्टाट हुआ, बिगनिंग हुआ और अभी तत पहुँच रहा है तो कुछ तो स्टाटिक पोइंट होगा जहां से knowledge की सुर्वात हुई तो ये जो वेदिक ज्याने ऐसा ही है इसके सुर्वात हुद ये पगवान से और ये गुरुपडम परा के अंदर ये ज्यान जो है वो सुष्ष्री के अंदर पुरा आता है यहां तो भी क्या हुआ हमारा जो भारत देश है उसके अंदर ये वेदिक ज्यान को पोड़ फ्यला हुआ था पहले समय के अंदर ऐसा नहीं कि जैसे हमको सिखाया गया है साइंस के अंदर हम समाद में इतियास है पड़े ऐसा कि पहले भारत के ओपर आरियन लोग आए उन्होंने भारत के ओप उमला किया और पहले भारत केंदर कौन रहता था रिविडेन लोग रहते थे उनको बगा दिया पीछे और आरियन लोगा ने कपजा कर लिया पर आरियन लोग वेद लिखाया ऐसा है ऐसे इतियास हम पड़ते हैं मगर हम वास्ते में देखे के ये सब इतियास जो है वो गलत तरीके से हमको बताया गया है कैसे? इसके बारे हम देखते हैं ये बाद में बदेखाता हूं को पहले ये बताता हूं एक मैक्स मुलर करके आप जानते हों कि एक बहुत बड़ा इंडोलोजिस्ट हो गया ये बात है एक मैक्स मुलर जो था वो जर्मन था और वो संस्कृत बासा में उसने बहुत पड़ाई किया था कि जर्मनी के अंदर संस्कृत जो है वो पहले से ही लोग जानते थे वहाँ तो क्या हुआ? वो इंग्लेंड में आया और उस समय के अंदर एंग्लेंड के अंदर लौट मेकलो करके था एक जिसको बिटिश पारलामेंड ने भारत के अंदर बेजा भारत को सरवे करने के लिए बिटिश लोगों को भारत के अंदर सासंग करना था और उनको mission दिया कि अब भारत में जाओ और देखो कैसे हम भारत में सासंग कर शकते क्या हमको कठिना आएगी कैसे हम उसको ज्यादा कंडूल कर शकते हैं तो Lord Michaelow ने पुरा क्या किया पुरा भारत ब्रह्मन किया भारत ब्रह्मन किया तो उसने फिर उपना रिपोर्ट था British Parliament के अंदर प्रस्तुत किया और रिपोर्ट के अंदर उसने बताया कि हम भारत के उपर सासन कर सकते नहीं है हमारे लिए कुछी किसी प्रकां के शक्ति नहीं है कि भारत के अंदर को सासन कर पाएगा क्योंकि भारत का कल्चर जो है सुस्पूत यतनी आगे बढ़ी है वाहां घर के लिए टाला लगाता नहीं है और चूरी नहीं होती है सब टाला के मेरा कुमते हैं और लोगों का एजुकेशन इतना हाई है और हम लोग उसमें सासन कर सकते नहीं है क्यों क्योंकि भारत के लोग जो है उनका जो पुरा जीवन दिन चरिया है पूरा आधारी थे सास्त्रों के उपर विदों के उपर विदों को पुरा ऐसे छाती में जेके कुमते हैं उसको इतना मानते है वहां तो हम भारत के उपर कंट्रोल कर पाएगे अगर हमको कंट्रोल करना है तो हमको उनके अंदर ऐसा शिक्षा देना पड़ेगा कि उनके मन में सब फिल हो जाए कि वेट जो है सास्र है वो बखवास है गटिया है और जो यूरोपिल नॉलेज जो है जो इंगलेंट सारा है या तो जो यूरोप में जो ग्यान देलब हुआ है वो फर्स क्लास है पूरा यह हमको उनको भारतियों को सिखाना पड़ेगा वहाँ जाते तो उन्होंने क्या क्या मेंक्स मिलर को एकॉंट किया मेंक्स मिलर ने क्या किया वह आया नारत के अंदर वेट लिये और वेट का अपने मन गड़क करके से इसका अनुवात कर दिया इंग्लिस के अंतर और इसने वेटो किती जिदा किया कि वेटो में तो एक कालिक बात है बच्चे जिसी बात है अभी प्रैक्टिकल नहीं है तो खाली हरी पोर्टर के बात है ऐसा जैसे आज की बात में बुलेगे ऐसा कोई कुछ है नहीं जो खाली बच्चों के लिए अंटेटिम्न के लिए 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 अधिवासी थे असब लिए इसा तो क्या बोलता है यह देखो वेदावे वर्स देन सेवेज एंड इंडिया मस्त भी कॉंकर अगेंट बाइजुकेशन इस रिलिजन इस डूम यह उसने अपना ऑपिनेंट दिया किया आवेद है मल है ऐसा यह तो और क्या भारत को बिर्सम को क्या करना पड़ेगा उनको सिक घर के अंडिर की विर्सम करते मां मल लगाते लोगं गाये के गोबर घर में लगाते है ऐसा है कितना फिछलों है इस प्रकार से उनको क्या किया गया वियंदो को अनिन्दा किया वहाँ पीर ऐसे ब़ते अदे हैं अमिधिकल स्लियर और प्रमीड टैंट इस नेंग इस और य तो यह एक दूसरा एक इंडरोजिस्ट थे, वो बता रहा है, यह कोई व्यास देओ, कोई मैइठोलिकल कोई ओथर हो गया, यह सा लोग बलते हैं, बाहर के लोग, इसा कोई है नहीं, मगर ऐसा कुछ लिग दिया है किसी नहीं, फिर इंडिया इस इन ब्लड और कलर, बट और इसकी कोई बुद्धी है, वहाँ, ऐसा, यानि कि क्या दिखा रहा है कि, जो बिटिश, यानि कि जो एरोकन कल्चर जो है, जो वेस्टर कल्चर हैं, उसको बोलते हैं, वो सुपेरियर है, और अभी जो इस्टर्न जो संसकुर्दिती, वो इंफेरियर है, इसलिए वेड जैसा कुछ गलत है, तब आखन कली बना दिया गया, ऐसा, ऐसा कुछ नहीं है, अभी थोड़ा में यहाँ, यह स्ट्रेक बटा रहता हूँ, अभी जो वेड के अंदर है, जो हमारा में पॉइंट है, चर्चा का यहाँ, खाली वेडों के अंदर हम देखेगे, तो ऐसे आई है, एक आप पराविध्या अरहें, अप आप पराविध्या, यह जगत के बहु vient का नौLजइच जो हमारे सांस के बारे कुछ जानते भी उसके बारे क्या है, और यह आपकराविध्या आप अप इस जगत के संबदित जो ज् segas गयान है, जो हम दे दुटरे हमारे जहं तो भी हम आज चर्चा करेंगे जो पड़ा विद्या है वह तो भीवन गयान है उसका तो भारत के अंदर अभी लोग बूल चुके पोग साल लोग इसको के ट्रांसेंडेंटर नौलेज उसका एसेंस है बहुत गीता शुमत दागा तुम्ट उसका एसेंस है पुरा और जो अब आफ़िध्या जो है जो हम हमारे जानों प्योग करते हैं उसका शूरुटमि क्यांसे निकला हुए तो विदो के अंदर जो अफारा विद्या है उसका 14 ब्रांच है जैसे हमारे कॉलेज के अंदर अलग नौलेज में अलग ब्रांच होती है जैसे बाइलोजी का एक ब्रांच है केमिस्ट्री है फिजिक्स है और यसे अलग अलग चीज होती है पूरी इसमें अलग सब ब्रांच होती है सब के सबके मेडिकल प्रांच है मेडिकल अंपिक देंटल है फिज्जियो है या मड़ी बीए से इसमें अलगवे प्रांच होती है किसे वेदू में भी क्या है अलगवे प्रांच इस यह हमारे भारत के अंदर गुरुकुल में पड़ाया जाना था गभी तो है commerce ब्रांच को शिक्षा यानिकी सबसे पहले मीदों को सिख्षय से पहले व्यक्ति को शिक्षा शिक्षा होता यानिकी हम उसको बुलेगे अनुटाब उत्यक्षा यसको कैसे उंको में चार्ण करना किए वेद का यान उक्षई चारित करने से याद रखना तो इसको प्रद्द ये जिसमें व्यक्ति को कैसे पढ़ना है जैसे हम का का गा सब पढ़ते हैं ना इसमें से शिक्षा में खाता है फिर निरुप्ट निरुप्ट याने की अभी चलो लेंगे तो सिख लिए हम लोग उसके बद क्या चाहिए हमको सब्दों का एक अलग समाना उसके सिरों में से समकं swallow क्या है तो उसके लिए डिक्ष्टिए चाहिए तो इसमें दिक्ष्टरी मिह निरुप्ट करद इसके बारे हम योड़न में använd चर्छा क culpa करें घ्यापरय हम कोई कई मिन ह chapter मनाना है नउँ सुझना पड़ों किर रिदे तो दूमय दान सब्सकी ने शक स्लाइट के अंदर जुदिश्का विज्ञान फिर कल्प शुत्र चंद न्याई सास्त्र निमांग्षा सुत्र और पुरान और फिर उपवेद भी है जो है आयुवेद अर्थ सास्त्र गंदर्ववेद और धनुरवेद आयुवेद कब जानते हैं यहां ही इनुशिटी है जो आप चेकिश्चा सहली के अंदर उप्यों कहता है आयुवेद का और फर अर्थ शास्त्र यानि कि एकोनोमिक्स जो आजकी इकोनोमिक्स ऑसने कि वेदु में भी है इकौनोमिक्ष र यह जो प्योग करते हैं वो तो पूस ग्रॉस्वल पे हैं उसमें बड़ा चुड़ाव साइंस जो था वेदो में था जिसमें दुरुबेद के अंदर यह ज्यान सिखा गया है कि अभी हम देखें कि यहां modern एड वेडिक साइंस तो जो गनीद है वेदो के अंदर जीरो, calculus, sets, group, theory, minori number, system इस सब हमारे वेदो में पाई जाती है आप देखो इस जीरो जो एकां से आया पहले ग्यान था जीरो के बारे में किसे को? इस जीरो किसे दिया है? वेदो से निकला है आरे बटन उसको दूर निकला वहाहा से जिसको वेदिक गनीद केते हैं जिसमें आप हज़ारो की conclusion जो है आप ऐसे ही मन में या तो ऐसे आप अंगली में कर सकते हैं आपको computer की आवश्क्ता नहीं है देखो computer बना दिया, किस के लिए बनाया, जिन लोगों का बुद्धी चलता नहीं, वो computer बनाते हैं उसमें लोगों की पास बुद्धी थी, कि हज़ारों के conclusion जो थे, वो खाली ऐसे ही, formula हों के पास थे, ऐसे ही याद दख्के पुरा कर लेते हैं तो वेदिक गनित जो है, वो हमारे वेदु में हैं ऐसा, और आज modern गनित भी हम सिखते हैं फिर हम देखते हैं physics and astronomy तो अभी गनित के अंदर हम देखेगे इसका सब साइट है जो आगे आएगा, सबसे पहले बता हूं, physics और astronomy जिसमे जोतिश आता है, यह department है, जोतिश दिपार्टमेंट, जो physics का ही बाग है फिर chemistry, आयुवेद, रसायन शास्त्रा, biology, आयुवेद, logic and philosophy, नियाई, history, पुरान, civil engineering, कल्प शास्त्रा, computer science, जो है व्याकरन, language के मिले च्छन्द और निरुक्टा, और political science and civil law, तो अर्थ सास्त्रा और धर्म सास्त्रा, entertainment के लिए गन्दर अभीद, अभी यह गनित के लिए ह कौन सा लो है, आप गनित बढ़े होगे आपको पता होगा, पाईता गर उस लो है, बराबर, मगर ये लोग पाईता गर उसे खुद ने बनाया है क्या, ये लोग तो पहले भी था, और ये लोग ऐसा नहीं है, ये लोग हमारे विदों पाया जाता है, यहान एकोई, बोल द सार निचेश का अनुवाद है डाइगोन लॉप रेक्टेंगल प्रोडूस बाइट सेल्फ बोद एरिया प्रोडूस सेपरेटली बाइट इस तो साइट सुबल सुत्र थी पॉइंट एलेवन तो यह पाइटागरस इसे भी है तो हमारे विदू में है पहले ऐसा है ऐसा नहीं के नहीं था पाइटागरस दोन निखाला पहले से यह सुत्र मवजूद है जो बोद यहां रसी ने दिया था विदू के इंदर ऐसे बहुत सारी में मिद्स में खाड़ी में यहां एक उडारा आपको दिखाता हूं इदर उसी प्रकार्शन यहां देखें दे यूनिस ऑफ मेजरमेंट यूज इन वेदा इजली लिट्टो दर एकिरसी अप्ड़ा रफ्ली 1,000 अप्ड़ थीकनेस ऑफ दो सिस्टम सीट तो यूनिट जो है हम मेजर करते कुछ भी यूनिट का वो भी वेदू में बताए रहा है जो सब जो है हमारे विदू में पाया जाती है यह रूप विद के अंदर पाया जाता है सिरीस ऑप और नंबर इवन नंबर यह सब सास्वर में है पिर पावर अप्टेंड टेटर उपनिशन में है डिसिमर सिस्टम अर्थर विद में है एक रेफरस आप यहां दिया हुआ है पिल्मर्टिफिकेशन वो भी है फ्रेक्शन इंफिनिटी यह सब ज्यान हमारे विदू में है अब यह ज्यान को कैसे पर चला हूँ आपको आगे बताऊंगा मैं कैसे वो लोग जाने ऐसा है वेल्यू पाई हम पाई को सोते हैं पाई बोट डिफिकल है ना 3.14 ऐसा है देखो हमारे वेदो में पाई का भी बताया हुआ है इन लोगा ने पाई बोला कि हम लोगा निकाल उसका वेल्यू वहां अभी एक जो एक पाईलो जिस्ट है उसका एक कोट है Geometry must have been known in India long before the writing of Surya Siddhant 2000 BC Surya Siddhant contained a rational system of Trichometry तो एक book है Surya Siddhant करके जो जो 37 संबदित है फिजिस के संबदित जिसमें जिवी ट्रिकोमेटर के जितनी फार्मूला जो होते हैं उससब फार्मूला से मिलते जोते फार्मूला आपको Surya Siddhant में मिलेगे एक book खास करके उपर को थी है यह जो अलगा ग्रह है इसकी movement को measure करने के लिए कैसे चलता है पूरा सब जो है पूरा यह पूरा book के अंतर पाया जाता है यहां कैसा नहीं कि Trichometry हमको बात मिलाई पहले सही ही मुझूद था यहां अभी देखिए physics and astronomy यह जो एक फिजिस्पेक लोग है energy conservative law क्या है कि इसे को पता है अब सुनाओगा आपने energy cannot be never सक्टी जो है सक्टी सवरक्षन का लोग ऐसा कुछ बोलते हैं हमारे गुजादियम बोलते हैं उसको उर्जा सरक्षनो नियम इसका अर्थ है कि जो सक्टी है energy है उसको हम पर्दूश भी कर सकते हैं नहीं है अगर उसका हम फॉर्म चिंद कर सकते हैं और इकासन के अंदर अभी इस जो ही इस फुलोक के अंदर इहें लोग के बारें वड्रन हैं इसमATION's will नहीं कि जो ना समय में कार्थ हमएकफता है कि जो कुछी श्रत पर नहीं करती है उसका कभी है नहीं यानि कि यह क्या दिखा रहा है कि असत है उसका अस्तित्व नहीं है असत इसका विनास संभव नहीं है तो यह क्या है एक energy conservative law जो गीता के अंदर पाया जाता है जोटिस सिद्दान का अब यहां देखो जोटिस सिद्दान हमाई भारत के अंदर बहुत पिले डेलब हुआ है और आज भी है आज हम देखते कभी सूर्य ग्रण होता है तो modern scientist लोग भी सूर्य ग्रण को prediction करते है और जोटिस लोग ही prediction करते है वो कैसे करते हैं उनके बास भी जिज्ञान तो है न तभी तो prediction कर पाते हैं कि हाँ सूर्य ग्रण होगा अच्छ अंदर ग्रण होगा हां तो कैसे करते हैं उनका भी जिज्ञान है पूरा वो तो कोई ऐसा कोई कि खोगोर सासरे बने नहीं हैं वो लोग नगर क्योंकि इस ग्यान आ रहा है इवन आप जुदिस के द्वारा पहले कितने साल पहले किया गटना हुई थी इसको भी आप उसका जो टैम कर सकते हैं पूरा तो यह जो ग्यान पूरा हमारे भारत में था इसके जुदिस सास रखे nana अभी ए जो है से अज्टें बतारा है साथ क्यू है लग कि काल में बच्ट नहीं है एट आप क्यू लार्न संस्कृत Come along and see my library. We treasure classes from Sanskrit. The Gita and other treasures on Hindu philosophy, they are the main source of my inspiration and guidelines for purpose of scientific investigation and formulation of theories. They are the main source of scientific investigation. The scientists are also the main source of scientific investigation. The mathematical science was so perfect and the astronomical observation was so complete that the path of the sun and the moon were accurately measured. The distance between the sun and the sun and the sun were accurately measured. This is an ordinary measurement. In the Vedic Science, there has been a measurement. Accurate. It is not that you have to do something accurate measurement. Chemistry. Chemistry is a branch of knowledge. This was also developed by India Cancer. Can you see a tree? Which tree? Which tree? Which tree is trapped inside? Are you looking at this? You are looking at it? If you were looking at it, you will look back to it. You will look behind the tree. The tree will look behind the tree. It's a tree. It's the tree. I have found the tree. The tree will re-team. It's research. It's the one of those trees. बेंटे थे सोने का ग्यान है अभी तो यह साइंस के लिए डियालोग था किसे जमिन से धातू को निकालना है एक्स्रेक्शन करना है उसको कैते हैं फिर उसको कैसे दो धातू को मिलके एक धातू बनाना है विए ग्यांने है आप देखो मंदिरों के अंदर पेले गंटो लेते हैं वो गंट किसके बिने पको अब थातू उप्योग की होटिये हैं उसके अंदर उबराशका उताया उसके अंदर कोपर और ये दूसरा अपनसा जिंक और दूसरा क्या हrouटाए पिटल ईहा वीध yang द्दातु को उप्योग करके पुरा बनाया जाता है यह ग्यान पूरा मुझूद है सुनि को कैसे निकालना है एक्षट करना है कि सवना तो आप खुलो गेता आपको सवना दिख जाएगा वहा है आसा है तो समिला होता है अंदर सब तो अलग अलग कैसे इसको chemical process करके इसको ए आन है फिलर के अंदर जागने पड़ाए वहां तो अन्यसका किसा बनाया होगा होगा कि इसके अंदर कुछ जाग नहीं है तो कितना डियालोग स्वह उत शुनिव कि पता भी नहीं वहां को मगर तो तोड़ना कितना मुस्क्री चीज यह तो यह घ्यां डियालोग था पर ल इस प्रकार से इसका वर्णन है पुरा तो का वर्णन पुरा फाया जाता है अभी कैसे modern science के साथ ही मिलता है इस सब चीज जो है वह हम देखते हैं इस एक्स्रेक्शन केते हैं इस दातू को निकालना है तो इसको वेडिक सेंस में बोलते हैं इसको महारण करना फिर विलिफिकेशन एंड इसलेशन एंड फ्रेक्टिशन असन शूधन और फिर एलोई यानि कि इसको बंद करना तो यह संस्क्रिट्टम है आज की modern term है जो सेम ही है अल्मॉष्ट अभी मेडिसिंग के अंदर हम देखेंगे तो आप लोगों साइट पता होगा आप लोग आईववेट के नजीक हैं तो आईववेट में दो पुस्तक बंत्रपून हैं क्या है वो चरख समीता और सुसुप समीता जो सुसुप समीता जो हैं वो खास कर सरजरी के लिए हैं और यह सब जो ग्यान है तो आईववेट के नदर विस्तार से पाया जाता है पुरा अचली इसके बारे बहुत डिटल है आईववेट के अंग होते हैं इसके अंदर बताए गया है अलग अलग विबाग है उसके अंदर तो यह जो पुरा है आप देखिए मॉडन इस्टूमेंट है और यह विदिक इस्टूमेंट है इसके अंदर आप देखिए यह जो मॉडन जो हमारे ट्रीटमेंट करने की प्रद्दत ही है उसमें यह क्या है चार विबाग है एक अलो पे थी इसको आईववेट में पासना क्या आ जाता है इसको हेट्टू विप्रित कारी विदिया वड़ावद मुझे पता है क्योंकि मेरा मेडिकल नहीं है मगरे आपको सवार बता सकता हूं कि जैसे ट्रीटमेंट कैसे करते हैं आपको कि जो कुछ भी आपको इंट्रेक्शन हुआ है उसके वीरुद टेमिकल डालना उसके अंतर उसक जिस चेया कर इसको नेट्र कल देना वहां से हों कि इससे दूचल हो जाए यह गजा है तर क कि अपरीन काहिप्रित करी विद्या ckenडि नहें चर्मा हुआ अंगि कि यहादू में वीप्रित करी ज़ें झालदी जाम में अब कलीर आ कघ। अल्टेरियर मेडिशिन्स रसतंत्रा समुन्ध चाय तो यह आयुद के अंदर भी एसब डिपार्टमेंट पाया जाते हैं अभी देखिये जो मॉडर्ण के अंदर मेडिशिन्स जो है वह है काया चेकिश्ञा जिसको कहेते हैं विडिक्ति में सर्जरी को कहते हैं सालिय चिकिष्चा यह आइविल का आंठ अंग है जो बताय जाते हैं कि आपके एंटलोजी सालिय कियम पैडेट्रिक्स कुमार ब्रिट्टियम आपको जानते हैं तुम को आपकी मेडिकल ब्रांच की ही है इसकी क्या-क्या षोते हैं तो जो मॉडर्न साइकेट्रिय मी क्या बताता है कि पर्स्ट्राइट्रीच हो गई ऐसा है एसा बोलते हैं ना psychology के अंदर पुरा कि व्यक्ति के अंदर दो व्यक्ति जैसा फिलोटा उसके अंदर वह दो प्रगा बेवार करता है मगर यह वेदों में है बुत विद्या ओभी जी प्रशुती विद्या फोरेंशिक विसर्ग विरोध चिकिष्ण जिरेंटिक्स वाजी कर आईवट का बच्चा होगा उसको पता होगा पीछे है यह आप जानते हैं एट ब्रांच आईवट के बारे में अच्छा तो यह modern है और यह हमारी आईवट के अंदर यह पाई जाती है सब्सक्राइब के अंदर भी कमी नहीं है आप देखिए फिलोफ़भी बारत के अंदर पहले से प्रक्यात है खास को कि उप्रिश्दों के अंदर विदान के अंदर पूरा परम सकते क्या इसके बार फिलोफ़भी डिश्कॉशन है पूरा और हम फिलोफ़भी आप पढ़ने जाओगे डिपार्टमेंट के अंदर तो उसके कुछ सिस्टम होती है तो वो भी हमार सभी पढ़ा होगा आपको पता होगा कोई पढ़ा ही तो फिलोफ़भी का सुड़न कोई है यह वह आर्ट्स में ज्यादा पढ़ते हैं फिलोफ़भी इसके अंदर आप कैसे वेलिट नॉलिज को प्राप्त करना है उसको जानने के लिए नियाए सास्त्र का उप्योग होता है पिर उंटोलोजी है सांख्य हर चीज को तक्व को विश्चन करके उसको जानना उसका कोई उसका इफिट सब अनुमान करना जानना इस सब जो सांख्य के इन दफाए जाता है लोजिक तरक सास्त्र तरक विटरक प्रडंड इस सब अलग-अलग चीज है जिसमें कैसे तरक सास्त्र जो है पुड़ा वह हमारे यहां भी मुझूद थे पुड़ा फिर इटिक्स एंड मॉलाविटी कि दर्म शास्त्र जो में कुछ कर रहा हों क्या हो सही के गलत है अब बाहर जाए को छोड़ी कर लो तो अभी वह भी मॉरल तो है हमारे यहां भारत के अंदर कुछ न जिक्स भी है धर्म सास्त्र है पूरा इसमें हर व्यक्ति अपना जीवन जो है उसके अनुसरा जिता था क्या करना है क्या ने करना है पूरा एस्टेटिक्स, रशसास्त्र, यानि कि एंटेटेमिन के लिए जो कुछ होता है, इसको रशसास्त्र खाना जाता है, यह सब, कि कास्ट का फिर्म इंटिश्ट्री में उप्जब होता है उसका, यह चिछ का, इसका फोटो है, आप सब जानते हो, उसको कौन है यह, कुछ, यह है, फ्रॉइट, कौन है, जो साइकलोजी का पिता मना जाता है, यानि कि साइकलोजी को ज़्यादा ड्यालोप किया, इस ने, मगर हमारे विद्लिक सैंस के अंदर साइकलोजी के आपर बहुत सार ज्यान है, इवन आप बहुत चीट बताए गई है, जो कुश लोकों के अंदर इतना कुछ बता गया है, जो आज की हमारे पित्छ लोग जानते भी नहीं है, आज की मोडर्य साइकलोजी में किया, एक कॉ इसके बारे में कुछ बता दों कि हमारे यह बुस्ट को बता गया जिसे यह गुदारति है कोरस के बारे को सिक्षा कैसे हमारे जो कोस है सरिक अंतर यह तो फिर जो मारी च्यत ना है उसका कैसे बढ़ता है सब्सक्राइब इसे जो अवस्ता है इसको कहतीं अन्ध मही कोई ख्यथ पोगान की चितना की आहे तो IT कि लिए कमाइब कर ला फिर और इसको प्राण में कोश्च कहते हैं पिर मनौ महीं थोड़ा बड़ा होगा कुछ तेरा चोदा सलका होगा कि उसका माइं डिलोफ होगा प्राण करेंगा एसा क्यों नहूंक है तब विचार आना कि होगा तब सभी जानने के लिए प्रइच्ण करना साइंस क्या है उसको विज्वान में कोश करते हैं फिर आनन में कोश यानि कि विक्ति अल्टिमेटली जो डिस्पुल जीवन है उसके लिए वो प्रयास करता है तो ये छे चीज भी हमारे यहां सब साइकलोजी के इंदर पाए जाती है सब चीज़ आपने देखा ओक्सपॉट ऑक्सपॉट डिक्शनरी हैं अभी डिक्शनरी कितने बड़ी होती है मगर जो वेदिक डिशनरी जो है इसको निरुप्ति कहते हैं वो केवल बच्टिस पेच की है सुचो बच्टिस पेच के अंदर सब आ गया उसके समाने सब्दा आ किमें सबकुछ जो है उसके द्रातों क्या है कहा सकता हं सबकुछ उसके अंदर आ जाता है कितना अएक तो यह आप डिटी सकते हैं वहार्शा के अंदर क्या है पिर्टोरिक्ष अलंगकार अब पढ़ाओगा अलंकर सब्दों में अलंकर आते हैं फिर gebracht एंड कार को वहर ओरिजीन एंक्षिकन यानि कि सब्दों का ओरिजीन कहा से है कि सब्दै है हम गोलते है कॉलेज के सब्दै पिर कॉलेजेवि इस्ब्द lisa तो ऐसे हमारे धातव कोश जिसमें सब्दों का हर सब्दों का एक o政 مगया हुआ जहां से सब्द पैला हुआ है तो ये इसको धातू कोश कर आ जाता है कि अम्पूटर है इंब एक anti-made श्रूर है समश्थ कोई निकड़के इसने computer को रचा, language रखा, उसका language बनाया, computer language बनाया, अभी computer language के अंदर सबसे बेश्ट जो चलती है, वोई संस्कृत, संस्कृत जो है, इतना systemic बासा है, इसके अंदर पुरा सब्द, आदा सब्द, का रुखना है, सब पूरा उसके अंदर वंडन है, तो अगर आप संस्कृत को, आप easily, computer language में उसको transfer कर सकते हैं, यहाँ, तो इसने यह संस्कृत से ही सिखा, क्यों संस्कृत में इस प्रकार लिखा जाता है, खुरा, तो इसने इस प्रकार शेए idea लिया वहाँ से, संस्कृत के बारे में, इसमें बताएं, the six kind of sutras are, सजीता, परिभास, वीधी, नियम, अतिदेक, अधिकार, यह संस्कृत में जानते हैं, उनको भी पताओगा, कैसे बासा के रचना होती है, पूरी, यहाँ बताएं, रूल जो है, आदेश एन सम्यक सुत्र, कोई भी चीत को रचना करनी है, संस्कृत बासा में, तो उसका रूल क्या है, वो सब बताए जाएगा, स्टार्ट सिंबॉल, कोई सुरुबल क्या होगा उसका, एम्टी स्ट्रिंग, खाली जगा कैसे रखता है, आप वो पताओगा, वो कई बार संस्कृत बासा के अंदर आप देखो, डेश आता है ऐसा, तो यानि कि स्टेट्मेन इसे चलो होगा है, ऐसा है, बहुत सरी चीज है, जो यहाँ, यह modern computer में इसको अप्योग करके, यह बनाया जाता है, लेंग्विज रची जाती है, voice recognition, सिक्षा, मैंने बता है, उच्चारण, संस्कृत में सबसे बेले क्या होता है, उच्चारण से सब्दों का एक्जिट, sound जो है, प्रोडूश उप्रा होता है, आज इसको फोग होता है, दिखो, फोन के अंदर, आप बोलते हैं, hello, तो आपका phone record करेगा आवाज, और पीर आप hello कई बार क्या होता है, computer भी हम खुलते हैं, तो हम अपना आवाज बोल के उसको खुलते हैं, क्योंकि computer ने हमारा आवाज क्या कर दिया, record कर दिया है, अब जब दुस्री बार बोलते हैं, वहीं क्योंके अंदर, तो वो दोनों आवाज को क्या करता है मेच करता है मेच हो गया खुल दिया मेच लेगा दो क्या हो जाए खुलेगा तो किसके आजा पर चलता है यह हमारे अंदर वेदिक मंत्र जो थे मंत्र का उच्छारा निस्प्रगा करना होता है तो मंत्र द्वारा उसके सक्ति जो है वो एक्जिट्ली उसका एफिक्ट जो हम बिलता है तो यह वेदु में हैं और यहां आर्धिटेक वास्तशास्त्र आप देखो आप द्वारा का मंदिर गए हो कि अब गए द्वारा का मंदिर निए सल्पेरे बनाओगा आपको लगता है अंदर चाहाँ, चलो 1000 साल पहले बनाऊगा, 1000 साल पहले क्या ऐसे केनलोजी थी है ऐसा, कि ट्रक ट्रंस्पोर्टर संथा है ऐसा, कि पत्थर को लेके आना, उसको गिसना, मसिन थे ऐसे, करना उसने उपर चड़ाना उसको, किसे बनाया होगा उसको, तो ये आ आप देखो, कई बार मंदिरों में अलगरा कुछ कर्जिंग होता है पुरा, हर कर्जिंग एग्जिटली होता है, आप देखो, एक इच कभी फरक नहीं होता है उसके अंदर, आप सामफिंडर जाएगे आप लक्षिन बारत के अंदर, तो आप बड़े-बड़े मंदिर वह जाके पुरा होता है, तो यह डियलोग था पहले भारत के अंदर भी वास्तुत सास्र, जिसमें यह आइकेटेक्कर ज्यान था पुरा, कैसे बिलिंग बनाना है, कैसे हावा उजस आएगा, कैसे पुरा सब प्रकास आता है, हावा चला जाता है, अलग-अलग हर चिकों, जिस पुलिटिक्ष एंड एंबी यह है, तो आप देखो, हमारा वेदिक जो पुलिटिक्ष है, वो क्या है चानक के निती, अब जाने चानक के का नाम सोने आप लोगों ने है, वो राद निती के अंदर गुरु मना जाता है, अचानक क्या, वो जैसे वो बलते हैं, अमिस्ता क् जाती है, विदूर निती, विदूर जो थे, दुतराश के मंत्री थे, सला सोचन करने वाले थे, तो ये भी पूरा अंदर बताया गया है, तो जो वेदिक, जो मौनर्न, जो राजकरण है, पावर ओवर टीपन, इसमें क्या से काई, लोगों को कर से कंट्रोल करना है, पाव और ओवर माइड, कैसे खुद के मन को कंट्रोल करना है, व्यक्ति जो खुद के मन को कंट्रोल करता है, वो सब को कंट्रोल कर सकता है, अब जो व्यक्ति खुद का मन कंट्रोलने कर सकता, बाकी लोगों कैसे कंट्रोल करेगा हो, समझें आप क्या है, तो दूरा उल्टा है, फिर लो लो के लिए मनुस्मुति थी आसो जानते हैं जिसमें लो बता गए कानून पुरा ये गुने के लिए प्राश्चित है पुरा ये सब लो है है आप देख सकते हैं मॉडरन चिविल क्रिमिनल लो आचार इठिक्स व्यावार पुनिश्मेंट प्रायस्चित ये सब आज भी है की डिफेंस के अंदर हैं अब देख सकते विहमान का सास्थरा विमानका कॉंसप्ट भी हमारे सास्थर में है पराश्थरा है ये इदिक वीमानों की दिजाइन है पुरी बताए गई है सबकोनी वीमान यह वीमान देखे आपको बताओगा कैसे यह लोग ने वीमान दूर निकाला है हमारे वीमान की बारे में वंडन है पुरा एक बूक है पुरा आप गुगल करके जेख सकते हैं वीमान इक शास्त्र पुरा रचा गया है यह इस रोके अंदर रूप जोग होता है उसका अभी इस तक्का जिसमें लोग अनुसर्फ के में सब बनाते हैं सब अग्रिकर्चर पुरा विज्ञान उसके अंदर बता है अभी आप देखो अभी जो केते करते हैं उसमें एक बीच जो है कितने एक तक एक पाक लगाते हैं मगर वीडियो बतागा है एक पाक लगाओ इसके बाद जिसरफ पाक लगाओ अब एक जगा है कपास सब जगा कपास बिकट जाएगा कपास क्या लगाना है इससे का पास कर जिव आएगा इसको मार देगा वह तो यह एक प्षर को पोश्ण करता है जैसे हम निर्गयाँ में पढ़ते है सर जीवन अपना सुनाओ बिस्वाइन साभ उचा खासके यग्य के अंदर प्योंग होते थे रुस्री मुनिप्योंग करते थे, डामेंशन, पुरा मेजर करने के लिए यग्या कुर्ण बनाना है इसके अंदर, कुर्माश्रेप, एंडेटेमेंट के लिए नाट्य सास्त्र, काविय, प्रकास अधिका, पुरा ज़ंदर भी लोग उसको प्रशन करते हैं मुजिक हमारा वेदिक मुजिक भी है और यह मॉडर्न मुजिक है पुरा उसमें भी इसको इस पर गार दर्शाते है वेदिक मुजिक को इस पर गार दर्शाते सारे गामा पादानी साहिया सब सूर है वहाँ पीच, नॉट, सूर केते, अप्रिको, आरो, और आरो, याने की इच ले में गाना, और रहें कुछ ले में गाना, स्केल, राग, टेंपो, लाई, बिट, ताल, तो यह सब मुझिक, आप जो पढ़े हुगे, आपको पता होगा, साथ को जानता हूँ ने मुझिक के बारे में, तो यह कोट है, एक बहुत में ठीलोजिस का, जिसने बारत की प्रसंशा की इसके ज्यान के लिए, अब यह जो अन्य अन्य कोट हैं, जो भारत के प्रसंशा करते हैं, यहां, अभी बताना चाहूँगा, यह ग्यान यूरूप में पहुचा कैसे, तो आपको पता होगा, भारत के अंदर, तेरे भारत के अंदर लोग पढ़ने के लिए आते थे, और भारत की बहुत बड़ी विस्तव विजले थी आपको, एक कितक्षशिला नालन्द, आपको पता होगा अशाय थे, नाम सुने आप लोगों ने, यह बहुत बड़ी आप लोगों का अखर मनोगा, तो आप लोगों ने किया किया है, सासर छुडा लिये, और पुरी जो विस्तव देथे इसमे आप लगा दिया, आप लगाया, यह इतना पुस्तव सा उसके अंदर, ऐसा बोला जाता है, दो तिन मिने तक पर आप चला उसके अंदर, इतना अखर चंड लिया उनसे, पिर ग्रीक लोगों से चंड लिया, ये ये लोगों ने, और ये लोगों के पास याई, कमसे कम सतर मी सतव दिम्य के पास आगई हुआ पुस्तवे, और पिर उसको पढ़ा, उसे ही है जब यलव गिया, और हम देखते हैं कि यही प्टे इसमेह है, जहां modern sense जलो पोना चलो हुआ आप देखो 70 में 70 आप देखे कि समय यूरोप के अंदर क्या हुआ alignment चलो हुआ ना पुरा ऐसा है इसे बिले कुछ से ही था ऐसा है तो देखो यह ग्यान यहां से चुड़ाया था इन लोगों ने और अभी क्या है क्या लगा है made in Europe English ऐसा बदाया जाता है तो यहां से ग्यान गया हुआ है तो यह जो पुरा इतुले गए यहां से एक चीट बुल गए एक बार हमारे सहसाब आचेर अश्री प्रुपाजी जो है यहां के लेंडन में गए थे प्रचार करने के लिए तो लेंडन के प्रेस रिपोटर ने उनको पुछा आप यहां क्यू आए तो प्रुपाज ने जाब दिया उनको आप तो बारत में आए सब कुल लेके चले गए पूरा लेके चले गए एक चीट जो मुख्य थी जो हमने लिए नहीं वहां से वो हम आपको देने के लिए आए है और वो क्या है भारत का आध्यात्मिक संस्कृति जो आप इंग्लेंड वाले इंग्लिस लोग बुड़ चुके थे आप नहीं ले गए हम यह आप देने के लिए आए हैं जो खास करें बगुल गिता के अंदर श्रीमत भागवत अंदर अंकित है तो आज हम देखते हैं इंग्लिस लोग भी दिन गरी एक ग्यान को समझ रहे हैं मगर प्रॉब्म के हो रहा है कि हम भारत के लोग जो है सोच रहे हैं गिता, भारत, रामायान, वेदो यह लोग सब बुड़े लोगों के लिए है, हम तो मौनन हो गए है, ऐसा है आज हम किसी को देखेगे, यह सब पढ़ते हैं, वो लोग मज़ा खुड़ा थे ए बच्चे, क्या है, गिता पढ़ता है, है इसको बच्चे, स्पिड़न लोगों में के लिए पाइसको ऐसा बोलते है, ऐसा नहीं, यह बोर्ट टॉपमस विज्ञान है यही है तो हमारा जो सेमिनार करने का उदेश यही है कि आप विद्धियार के लोग जो है हमारे भारत के जो ग्यान है, वेदिक ग्यान है, उसका मुझा को समझे, क्या है, उसको अपना है, जीवन के अंदर, और देखेगे कि आपका जीवन जो कितना अच्छा बना सकते हैं, ऐसे, मस् सोचो कि हम inferior है, भारत के ग्यान inferior है, वो superior है तुरा, और आद देरे-देरे लोग समझ भी रहे, आद वेदिक के लोग भारत के ग्यान प्राप्त करने के यहां आते हैं, समझ ने के लिए, खास करके भारत के अध्यत्मिक ग्यान, पुरा देश जो है, जितने भी भारत है, दुनिया में देश है, सब भी लोग भारत के ओर देख रहे हैं, किसके लिए, आध जो टॉप्मोस इसको कहा जाएगा ग्यान सिरोमनी कहा जाता है तॉप्मोस नॉलेच आज भी आप जो कि लोग गिता पटो अन्वो करते होगे कितना महत्वपून ग्यान है यह हमरे लिए तो हम आपसे बिंतिक करते हैं कि आप लोग भी यह ग्यान को समझ जानिये खास करें विद्या जो है इसको पढ़िए यह हमारे पास बगुगिता है आप उसको ले जा सकते हैं पर्चेश कर सकते हम खास करके विद्या जो के डिस्कॉन में बुग देगे आपको यह पूरा विस्ता से बताय गया है थोड़ा समय निकालिए कम से कम छुटी है तब थोड़ा नहीं है तो काली एक सिमिला के द्वारा हम आपको पूरा वीटेल में बता नहीं पाएंगे हमारे संभव नहीं है इतना करना मगर अगर आपकी इच्छा है और ज्यादा जानने की विद्धिक जियान के बारे में इसको डे-टो-डे-लाइप में कैसे अप्लाय करना है तो हम हम में फिल अप कर सकते हैं और हम आपके कॉलेज अठोटी को बात करके एफ फोर सेशन आउजित करेंगे जिसमें चिसको हम ज्यादा विस्ता से हम डीटेल में चर्चा करके आपको कैसे उसका लामभविट कर पाएं आपको बता पाएंगे तो यहां मैं पुन्ना होती करता झाल